दोस्तों Total Solution milan में आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है। तो दोस्तों आज का वीडियो Bajaj Majesty ICX 7 एक Induction Cooktop के ऊपर है। तो दोस्तों इसको हम देखिए सीरीज में कनेक्शन कर रहे हैं। तो ये हमारा वन वे स्विच, स्विच से किया हुआ है। ये इसका स्विच दबाने से ये डायरेक्ट हो जाता है और स्विच ऑफ रहने से इसका सीरीज कनेक्शन होता है। तो देखिए इसमें कोई भी पावर नहीं आ रहा है, पावर स्विच दबाने से भी इसका पावर नहीं आ रहा है। तो इसका प्रॉब्लम है बिल्कुल डेड है, पूरा डेड है। तो इसका ही रिपेयर करेंगे आज का वीडियो में, आप लोग बने रहे। और चैनल का वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगता है तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा लीजिए नया नया वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। तो दोस्तों आप लोग टेक्नीशियन हो या नॉन टेक्नीशियन हो, कोई भी हो, तो हमारा वीडियो देख के कोई कुछ ना कुछ, अ, जरूर लाभ उठा सकते हो आप लोग। तो वीडियो के एंड स्क्रीन में हमारा और भी वीडियो है, आप लोग को दिखने को मिल जाएगा। और वीडियो के ऊपर जो आई बटन शो करेगा वहीं पे भी आप लोगों को वीडियो दिख जाएगा। तो देखिए दोस्तों Induction Cooker तो हमने खोल लिया है। तो ये देखिए इसके अंदर बहुत सारा कॉकरोच हमको दिख रहा है। हो सकता है कॉकरोच के कारण कुछ शॉर्ट सर्किट भी हो सकता है या जंग आके, ए, कोई भी प्रॉब्लम हो सकता है, आईसी खराब हो सकता है। तो ये देखिए, तो इसको हम अच्छे से साफ कर लिया है अभी। आप देखिए इस, इसका जो ग्राउंड है, जो नेगेटिव है दोस्तों, वो वही से हम एक वायर उठा के देखिए मल्टीमीटर का नेगेटिव में लगा दिया है। अब डीसी 600 वोल्ट में मल्टीमीटर को रख दिया है। अब हम रेड प्रोब को लेके इसका वोल्टेज जो है हम मापेंगे। अ, तो इसका वोल्टेज जो है पहले आईजीबीटी का जो कलेक्टर है दोस्तों उसमें हम वोल्टेज मापेंगे। इसमें देखिए 300 वोल्ट के करीब आ रहा है, मतलब लगभग सही है। हमको जो है 300 वोल्ट के करीब आना चाहिए, 300 से 350। तो हमारा आईजीटी, आईजीबीटी में वोल्टेज चाहिए। उसके बाद जो जो कनेक्शन आ रहा है दोस्तों, अ, वो 300 वोल्ट, अ, जहाँ जहाँ पे जा रहा है हम चेक कर रहे हैं। तो हर जगह में ही हमको मिल रहा है, कॉइल में मिल रहा है, कैपेसिटर में मिल रहा है। तो ये देखिए, ये देखिए कॉइल का कनेक्शन में भी मिल रहा है, इनपुट में, आउटपुट में, तो हर जगह में हमारा कनेक्शन है। तो ये सेक्शन हमारा बिल्कुल सही है, आईजीबीटी सेक्शन बिल्कुल सही है दोस्तों। हमारा जो प्रॉब्लम है दोस्तों वो पावर सप्लाई सेक्शन में है। पावर सप्लाई सेक्शन जहाँ पे दोस्तों वाइपर 12 भी लगा स-, लगता है, कभी-कभी A P eight zero two three I C भी लगता है दोस्तों। तो वो पावर सप्लाई सेक्शन में प्रॉब्लम है, क्योंकि ये देखिए हर जगह में हमारा वोल्टेज जो है मिल रहा है, आईजीबीटी सेक्शन में मिल रहा है दोस्तों। तो ये, ये राइट साइड में जो है वो पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन का जो सेक्शन है दोस्तों, तो ये बिल्कुल जो है सारा सेक्शन हमको सही दिख रहा है। यहाँ पे वोल्ट जो लो वोल्टेज और हाई वोल्टेज का लाइन है वो भी सही है। तो ये देखिए, ये जो आईसी है दोस्तों 8023, इसमें हमारा तो वोल्टेज बिल्कुल सही आ रहा है। आ, उसके बगल में ही हमारा जो है मेन कैपेसिटर लगा हुआ है। तो आप देखिए डिस्प्ले डिस्प्ले जो कनेक्शन है दोस्तों, यहीं पे भी हमको वोल्टेज नहीं मिलेगा सही से। और इसका जो छोटा सा S M P S driver रहता है दोस्तों, उससे हमारा जो है आ, वो वही से जो है फाइव वोल्ट हमारा आउटपुट होता है। अठारह वोल्ट फैन के लिए आउटपुट होता है, नाइन वोल्ट आउटपुट होता है, उससे रेगुलेटर आईसी लगा के फाइव वोल्ट आउटपुट होता है। तो कुछ भी वोल्टेज यहीं पे नहीं मिल रहा है, सिर्फ एक ही वोल्टेज फोर वोल्टेज दिखा रहा है हर जगह में। तो ये जो आईसी है, ये आईसी ख़राब है, तो इस आईसी को हम चेंज करेंगे। ये eight zero two three IC है दोस्तों, तो ये इसी आईसी का प्रॉब्लम हो गया। तो ये शॉर्ट तो नहीं हुआ है, लेकिन ये ख़राब हो गया, हो सकता है अंदर से ओपन हो गया, क्योंकि पावर सप्लाई जब भी इंडक्शन में पावर नहीं आता है, कोई भी बीप का साउंड नहीं आता है ऑन करने से, तो आप तुरंत ही समझ सकते हो इसका जो है पावर सप्लाई वाला आईसी में प्रॉब्लम है, पावर सप्लाई सेक्शन में प्रॉब्लम है। और दोस्तों इसका जो पावर सप्लाई वाला सेक्शन है दोस्तों, इस आईसी को बैठाने से पहले आपको जो इसका प्रोग्रामिंग आईसी है इसको उठा लेना चाहिए, क्योंकि ये आईसी बोर्ड में जहाँ पे बैठा है वहीं पे कोई भी बेस लगा हुआ नहीं है, तो हम उसको उठा नहीं पाए। तो ये देखिए आईसी को हमने चेंज कर दिया है, ये आईसी को चेंज कर दिया है। ये देखिए पहले वाला आईसी था, तो ये आईसी को चेंज करने के बाद जो वोल्टेज हम इसमें देंगे, तब इसका वोल्टेज नापने के बाद ही हम इसमें जो इसका प्रोग्रामिंग आईसी है उसको बैठा सकते हैं। लेकिन इस प्रोग्रामिंग आईसी को हम उठाने के चक्कर में और बैठाने के चक्कर में वो ख़राब भी हो सकता है, इसलिए उसको रहने दिया है हमने, उसको नहीं उठाया। तो लेकिन अगर बेस रहता है, बेस के ऊपर वो लगा रहता है, तो उसको उठा के ही आप वोल्टेज को चेक कीजिए, क्योंकि अगर कोई शॉर्ट सर्किट होता है तो प्रोग्रामिंग आईसी जो है वो ख़राब हो सकता है। तो देखिए हम अच्छे से इसको साफ कर लिया है। अब हम इसमें सीरीज में कनेक्शन देके 220 वोल्ट का हम इसको चेक करेंगे। तो जल्दी से इसको सेट कर देते हैं हम, जैसे भी था वैसे हम सेट कर देते, तो कॉयल को भी बैठा देते। तो ये देखिए इसका ढक्कन भी ऊपर से हमने लगा दिया है। ये दोस्तों Bajaj Majesty का ICX7 मॉडल का है।
तो ये इसका जो डिस्प्ले का वायर है दोस्तों, इसको भी हम लगा लेते। तो लगाने के बाद देखेंगे क्या प्रॉब्लम आता है, फिर इसका इलाज भी हम करेंगे। तो स्टेप बाय स्टेप हम आगे बढ़ेंगे। पहले तो पावर सप्लाई जो कि नहीं आ रहा था उस आईसी को हमने चेक कर लिया। कभी-कभी ओपन रहने से आपको आईसी को चेक करने से भी पता नहीं चलेगा। तो देखिए हमारा जो फैन ये घूम रहा है, तो मतलब हमारा जो पावर सप्लाई सेक्शन अभी सही हो गया। तो अब हम ढक्कन को लगा देते। उसके बाद ये देखिए हमारा जो यहाँ पे हमारा देखिए डिस्प्ले आ गया है। अब हम इसके ऊपर एक पॉट रखेंगे दोस्तों। पॉट को रख के हम उसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद देखेंगे हमारा गर्म भी हो रहा है कि नहीं। और ये सब देखने के बाद दोस्तों इसका जो पीसेट रहता है एक पाँच सौ ओम्स का एक पीसेट रहता है, उसको भी हम आ, सेट करेंगे इसका एम्पियर को देके कि ज़्यादा एम्पियर ना ले। अगर इंडक्शन ज़्यादा एम्पियर लेते हैं तो आईजीबीटी तुरंत ख़राब होने की चांसेस रहता है। तो उनमें हम पाँच से आठ आठ एम्पियर के अंदर ही उसको रखेंगे। तो ये देखिए हमारा जो पानी है वो गर्म होने लगा है। अभी हमारा जो 800 में दिया हुआ है, आप थोड़ा थोड़ा करके बढ़ाएंगे। तो ये देखिए बिल्कुल सही से गर्म हो रहा है। जितना भी प्रॉब्लम इसके अंदर था दोस्तों वो सिर्फ था इसका जो पावर आईसी था, ये शॉर्ट नहीं हुआ था। शॉर्ट होने से और भी कुछ हमको चेंज करना पड़ सकता था। ये शॉर्ट नहीं हुआ, ये बिल्कुल ओपन हो गया। आ, क्योंकि आईसी में बहुत सारा जंग लगा हुआ था, हो सकता है अंदर भी जंग आके आईसी ख़राब हो गया था। तो okay, thank you watching my video.